नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, चाणक्य नीति चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, शादीशुदा जीवन को चलाने के लिए पति पत्नी के बीच प्रेम और विश्वास का होना बहुत जरूरी है, लेकिन जब दोनों के बीच किसी कारण से कड़वाहट बढ़ने लगती है तो यह स्थिति रिश्ते के लिए घातक बन जाती है। दोस्तों, कई बार किसी न किसी कारण से शादीशुदा जिंदगी में किसी तीसरे की एंट्री हो जाती है। दोस्तों, शादी के बाद कई पुरुष दूसरी महिलाओं के प्रति आकर्षित होने लगते हैं। हालांकि महिलाएं भी इन मामलों में पुरुषों से पीछे नहीं रहती। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि महिलाएं किन कारणों से शादी के बाद भी दूसरे मर्दों की ओर आकर्षित होती हैं। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, अतीत की तरफ झुकाव। दोस्तों, कई मामलों में जब लड़की की मर्जी के खिलाफ दूसरे व्यक्ति से विवाह कर दिया जाता है तो वो अपने प्रथम प्रेम को भूल नहीं पाती। अपने बीते हुए कल को भूल ना पाने के कारण वो अपने नए जीवन साथी से कभी भी भावनात्मक रूप से जुड़ नहीं पाती और ऐसे में वो अपने प्रथम प्रेम की ओर दोबारा से आकर्षित होने लगती है। नंबर दो, विवाह से बोर हो जाना। दोस्तों, शादीशुदा जिंदगी में कई बार पति की तरफ से प्रेम और उसका समय ना मिलने पर लड़कियां अपनी शादी से बोर हो जाती हैं। इस दौरान अगर उन्हें दूसरे पुरुषों का अटेंशन मिलने लगता है तो वो उनकी तरफ आकर्षित होने लगती हैं, जिस कारण उनकी शादीशुदा जिंदगी में कड़वाहट आने लगती है। नंबर तीन, अकेलेपन का एहसास। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है जब महिलाएं खुद को भावनात्मक रूप से अकेला महसूस करने लगती हैं तो वो इस अकेलेपन को दूर करने के लिए किसी और व्यक्ति का सहारा लेने लगती हैं। सामान्य तौर पर महिलाएं तब अकेला फील करती हैं जब उन्हें अपने पति से प्रेम, सम्मान और साथ बैठकर वक्त बिताने का मौका नहीं मिलता। नंबर चार, बदले की भावना। दोस्तों, कई बार महिलाएं अपने जीवन साथी की कुछ बातों से इतना आहत हो जाती हैं कि पति से इस बात का बदला लेने के लिए किसी और के साथ अफेयर कर लेती हैं।
दोस्तों, NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.